नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो Single Women है उनको गर्भपात कराने का अधिकार दे दिया गया है Supreme Court के द्वारा। गर्भपात कराने का अधिकार मतलब Single Women कौन? Single Women यानी कि जो Unmarried Women है, जो विवाहित नहीं है, उनको अधिकार दे दिया गया है। तो क्या पहले अधिकार नहीं होता था क्या? तो उसको भी हम जानेंगे। और भारत के अंदर Abortion के लॉ क्या हैं उनको भी हम जानने वाले हैं। एक इतिहास भी देखेंगे कि कब हमारे देश में Abortion कराना एक तरीके से गैर कानूनी नहीं हुआ, मतलब पहले गैर कानूनी हुआ करता था, सजा हो, हो जाती थी अगर कोई महिला अगर Abortion करवाती थी। तो इस इतिहास को भी हम जानने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, सर्वोच्च न्यायालय यानी Supreme Court ने कहा है कि देश की सभी महिलाएं, चाहे वो विवाहित हो या अविवाहित हो, उनको safe और लीगल एक Abortion कराने का अधिकार है। अपनी 24 सप्ताह के गर्भपात को कराने की अनुमति दी है। 24 सप्ताह, मेन पॉइंट ये है। तो पहले क्या 24 सप्ताह से पहले क्या करवा सकते थे क्या? हाँ, कुछ ऐसी ऐसी बातें तो हैं। देखिए, Supreme Court ने अपने 51 साल पहले के मामले को एक तरीके से समझिए, उस फैसले को पलट दिया है। कैसे पलट दिया है इसको समझिए। 51 साल पहले क्या था पुराने गर्भपात कानून, एक हमारे देश में एक एक्ट है the medical termination of pregnancy act 1971। इसमें क्या था कि जो अविवाहित महिलाएं हैं उनको 24 सप्ताह तक के गर्भ को समाप्त करने से रोकता था ये एक्ट। भाई करवा नहीं सकती अविवाहित महिलाएं, ध्यान रखना, कौन नहीं करवा सकती? अविवाहित महिलाएं नहीं करवा सकती। क्या विवाहित करवा सकती हैं? बेशक करवा सकती हैं, यही तो मेन फंडा है। अब आप यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन की बात आ जाती है कि भाई अनमैरिड और मैरिड वुमेन के बीच में आप यहाँ पर भेदभाव कर रहे हो। जहां पर मैरिड वुमेन 24 सप्ताह के गर्भपात करवा सकती है, 24 सप्ताह के गर्भपात को समाप्त कर सकती है, लेकिन वहां पर Unmarried Women नहीं करवा सकती। तो medical termination of pregnancy act 1971 और इसके जो नियम है 2003 के तहत 20 सप्ताह से 24 सप्ताह के गर्भवती अविवाहित महिला को पंजीकृत यानी रजिस्टर्ड जो मेडिकल जो चिकित्सक हैं उनकी मदद से गर्भपात करने का अधिकार नहीं है। एमटीपी अधिनियम कुछ एक इसमें संशोधन किए गए, 2021 में इसमें संशोधन किया गया है, उसको भी हम पढ़ेंगे। तो ये हो गया। अब इस फैसले को बदला गया, अब वो करवा सकती हैं। अब यानी कि अब कौन करवा सकती हैं? अविवाहित महिलाएं जो हैं अब 24 सप्ताह के गर्भपात को वो करवा सकती हैं। अब यहां पर जो Supreme Court ने बोला, देखिए एक हमारे देश में आता है संविधान में आर्टिकल 21। तो आर्टिकल 21 में जैसे न्यायालय ने कहा कि देखिए संविधान के आर्टिकल 21 में कहा गया है कि प्रजनन स्वायत्तता यानी कि रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी, डिग्निटी, निजता के अधिकार अविवाहित महिलाओं को यह चुनने का अधिकार देता है कि विवाहित महिलाओं के समान ही बच्चे को जन्म देना है कि नहीं देना है। और आर्टिकल 14 जहां पर यह बात बोली गई है राइट टू इक्वालिटी, भाई आप किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते। न्यायालय ने कहा 20 से 24 सप्ताह के बीच की गर्भावस्था वाली सिंगल या अविवाहित महिला को गर्भपात करने से रोकना, जबकि विवाहित महिलाओं को ऐसी स्थिति में गर्भपात कराने की अनुमति देना संविधान के आर्टिकल 14 का उल्लंघन ही तो हो रहा है यहाँ पर। भाई आप ऐसा कैसे कर सकते हो? भाई क्या जो अविवाहित महिला है क्या उसको कम पीड़ा होगी या फिर उसके साथ कम ऐसी चीजें हो सकती हैं? जैसे यहाँ पर बोला गया है कि Single Women एक अविवाहित गर्भवती महिला के समान मतलब वैवाहिक परिस्थितियों के परिवर्तन का सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है कि उसे छोड़ दिया गया हो या बिना नौकरी के हो या गर्भावस्था के दौरान हिंसा का शिकार भी हो सकती हो। तो ये सब विधाएं, ये सब उसको भी तो प्रॉब्लम हो सकती हैं जो अविवाहित महिलाएं हैं। इसके अलावा संवैधानिक रूप से उचित नहीं। देखिए विवाहित और अविवाहित महिलाओं के बीच में आप भेदभाव की बात कर रहे हो, वो तो एक तरीके से संवैधानिक रूप से सही है ही नहीं, आर्टिकल 14 जो मैंने आप लोगों को बोला। और कानून के लाभ एकल और विवाहित महिलाओं को समान रूप से प्राप्त हैं। प्रजनन अधिकारों में यहां पर विस्तार कर दिया गया। देखिए प्रजनन अधिकार शब्द बच्चा होने या न होने तक ही सीमित नहीं है। महिलाओं के प्रजनन अधिकारों में महिलाओं के अधिकार एवं स्वतंत्रता को शामिल किया गया है। प्रजनन अधिकारों में शिक्षा तक पहुंच और गर्भ निरोधक एवं यौन स्वास्थ्य के बारे में जानकारी का अधिकार, सुरक्षित या कानूनी गर्भपात चुनने का अधिकार, प्रजनन स्वास्थ्य देखभाल का अधिकार, ये सब चीजें इसमें शामिल हैं। और साथ ही साथ इसका जो व्यू है मैरिटल रेप को लाना है, मतलब कि एमटीपी अधिनियम का उद्देश्य महिला के प्रजनन और निर्णयात्मक स्वायत्तता के अधिकार के तहत वैवाहिक बलात्कार को बलात्कार की श्रेणी में शामिल करना है, ताकि वो वहां पर अपना डिसीजन खुद ले सके। अब भारतीय कानून की अगर हम बात करें, Abortion Law की बात करें हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से, देखिए 1960 की बात है, 1960 के दशक तक भारत में जो गर्भपात है उसको अवैध था। ऐसा करने पर एक महिला को भारतीय दंड संहिता यानी इंडियन पिनल कोड की सेक्शन 312 के तहत 3 साल की सजा और उसके साथ जुर्माना भी, जुर्माने का भी प्रावधान था। 1960 में सरकार को यह महसूस हुआ कि भाई हमें इसके ऊपर एक समिति बनानी चाहिए, तो वहां पर एक शांतिलाल समिति बनाई गई और उनको काम सौंपा गया कि आप जांचिए कि भारत में क्या गर्भपात के मामले या गर्भपात कराने के ऊपर कोई कानून की जरूरत है या नहीं है। तो शांतिलाल समिति ने रिपोर्ट के आधार पर लोकसभा और राज्यसभा में चिकित्सीय, चिकित्सकीय समापन विधेयक पेश किया गया था। अगस्त 1971 में इसे संसद द्वारा पारित कर दिया गया था।
एक अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर को गर्भ का चिकित्सकीय समापन यानी कि medical termination of pregnancy act 1971 Jammu Kashmir के अलावा छोड़कर बाकी पूरे देश में ये लागू कर दिया गया था। और इसके अलावा देखिए भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 312 गर्भवती महिला की सहमति, यह देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, गर्भवती महिला की सहमति से गर्भपात किए जाने पर उसकी खुद की जो वॉलंटियर इच्छा है गर्भपात का कारण, वो एक क्रिमिनल क्रिमिनलिटी है, अपराध है, वो वो कर नहीं सकती। हाँ, एक रीजन हो सकता है कि वो गर्भपात जो है वो महिला जो है वो जीवन को बचाने के लिए किया जा रहा हो। इसका अर्थ यह हुआ कि देखिए स्वयं महिला पर या चिकित्सक सहित किसी अन्य व्यक्ति पर गर्भपात का मुकदमा चलाया जा सकता है। देखिए कुछ कंडीशन है भारत के अंदर, आप ऐसे ही नहीं है कि आप जाके बैठ गए वही किसी को गर्भपात करवाना है कि मुझे तो अपनी इच्छा से, वहां पर वो नहीं करवा सकता। उसकी कुछ कंडीशन है, उस कंडीशन को अगर फुलफिल करते हैं तब वो गर्भपात होगा। और उस कंडीशन को भी हम जानेंगे यहाँ पर। देखिए गर्भपात का चिकित्सकीय समापन अधिनियम 1971 ने दो चरणों में चिकित्सक द्वारा गर्भावस्था को समाप्त करने की अनुमति दी थी। गर्भधारण के 12 सप्ताह तक, ये तो पुराना है, इसमें कुछ नए फेरबदल भी किए गए हैं, वो नए फेरबदल भी हम पढ़ेंगे, पहले पुराने वाला हम पढ़ रहे हैं। देखिए गर्भधारण के 12 सप्ताह बाद के बाद गर्भपात के लिए एक डॉक्टर की राय जरूरी है। इस कानून के अनुसार कानूनी तौर पर गर्भपात केवल विशेष परिस्थितियों में ही किया जा सकता है, जैसे जब महिला की जान को खतरा हो, महिला के शरीर और मानसिक स्वास्थ्य को खतरा हो, बलात्कार के कारण गर्भधारण हुआ हो, पैदा होने वाला बच्चा गर्भ में उचित विकास न हुआ हो और उसके विकलांग होने का डर हो, 12 से 20 सप्ताह के बीच का अगर गर्भधारण के संदर्भ में इन सभी बातों के निर्धारण करने के लिए दो डॉक्टर की राय की जरूरत हो। देखिए 12 तक तो सिर्फ एक डॉक्टर की सलाह पर गर्भपात किया यानी Abortion करवाया जा सकता है, और 12 से लेकर 20 सप्ताह तक है तो दो डॉक्टर की वहां पर रिकमेंडेशन की जरूरत पड़ती है। अब जो इसमें संशोधन किया गया उसको हम पढ़ देते हैं। 2021 में 20 सप्ताह तक के गर्भधारण के लिए एक डॉक्टर की सलाह के आधार पर Abortion की अनुमति दे दी गई, यहाँ पर इतना कर दिया गया। और संशोधन कानून के तहत 20 से 24 सप्ताह के बीच के लिए दो डॉक्टर की राय की वहां पर एक तरीके से रिकमेंडेड वहां मंजूरी दे दी गई कि हाँ अब यहाँ पर दो डॉक्टर की जरूरत है। पहले क्या होता था, 12 सप्ताह तक एक डॉक्टर की जरूरत होती थी और 12 से 20 तक कितनी होती थी, दो की जरूरत होती थी। नए वाले में क्या किया गया, 20 तक अब एक की ही जरूरत होगी और 20 से लेकर 24 तक क्या होगा, दो की जरूरत होगी। ये पहले विवाहित था, इसमें अब अविवाहित भी शामिल कर दिया गया है। और इसके अलावा 20 से 24 सप्ताह के बीच गर्भधारण के लिए नियम महिलाओं के कुछ सात श्रेणियां यहाँ पर रखी गई हैं, कैटेगरी रखी गई हैं कि ये ये जो महिलाएं इस कैटेगरी में अगर आती हैं तो वो Abortion करवा सकती हैं। वो कौन कौन सी, देखिए यौन हमले या बलात्कार की स्थिति में, या वो माइनर हो, इसके अलावा विधवा या तलाक होने की जैसी परिस्थितियां अर्थात वैवाहिक स्थिति में बदलाव के समय की गर्भावस्था, शारीरिक रूप से विकलांग महिलाएं, उनके लिए एक अलग से कानून चलता है, major disability as per criteria laid down under the right of person with disability act 2016। मानसिक रूप से जो संतुलित नहीं है, जो मतलब कि मेंटल रिटार्डेशन है, भ्रूण की विकृति जिसमें जीवन के साथ असंगत होने की पर्याप्त जोखिम होता हो, यदि बच्चा पैदा होता है तो वह गंभीर रूप से विकलांग, शारीरिक या मानसिक असमानताओं से पीड़ित हो सकता है। मानवीय आधार या आपदा या आपात स्थितियों में गर्भावस्था वाली महिलाएं, तो ये जो कैटेगरी हैं इनके आधार पर ही गर्भावस्था मतलब कि Abortion करवाया जा सकता है। अब चिंताएं हैं हमारे देश में, अब वो क्या हैं? भले ही यहाँ पर कर दिया गया हो कि हाँ अविवाहित महिलाएं भी Abortion करवा सकती हैं 24 सप्ताह तक का, तो अब यहाँ पर चिंताएं क्या हैं? असुरक्षित गर्भपात के मामले आते हैं हमारे सामने। देखिए, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड की एक state of the world population report 2022 के अकॉर्डिंग भारत में मातृ मृत्यु दर का तीसरा प्रमुख कारण क्या है? असुरक्षित गर्भपात। अगर कोई माँ बच्चे को जन्म दे रही है, उस वक्त उस माँ की मृत्यु हो जा रही है, तो उस मृत्यु में तीसरा सबसे बड़ा कारण आ रहा है हमारे सामने असुरक्षित गर्भपात। असुरक्षित गर्भपात के कारण हर दिन करीब 8 महिलाओं की मौत हो जाती है। विवाह से पहले गर्भ धारण करने वाली और गरीब परिवार की महिलाओं के पास अवांछित गर्भ धारण करने को रोकने के लिए असुरक्षित या अवैध तरीकों का इस्तेमाल करने के अलावा उनके पास कोई विकल्प नहीं बचता। ये प्रमुख चिंताएं हमारे सामने। उसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में shortage of medical experts in rural India. देखिए, लैंसेट की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2018 के एक अध्ययन के अनुसार 2015 तक भारत में प्रतिवर्ष 15.6 मिलियन गर्भपात हुए। 15.6 मिलियन यानी 1 करोड़ छप्पन लाख गर्भपात हुए। एमटीपी अधिनियम, ये देखिए, require abortion to be performed only by doctor. किसके द्वारा ये परफॉर्म किया जा सकता है Abortion? स्पेशलाइजेशन इन गायनेकोलॉजिस्ट और ऑब्स्टेट्रिक्स, इनके द्वारा जो है क्या है कि Abortion, Abortion की प्रक्रिया को या फिर ये स्पेशलाइजेशन होते हैं डॉक्टर, इनके द्वारा जो है Abortion कराया जा सकता है। लेकिन अब आप यहाँ देखिए, हालांकि ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी पर स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की वर्ष 2019-20 की रिपोर्ट बताती है कि ग्रामीण भारत में जो ये डॉक्टर हैं, जो विशेष एक्सपर्ट्स हैं, इनकी 70% की कमी है। अब 70% की कमी है तो इससे क्या हो रहा है? अवैध गर्भपात के कारण मातृ मृत्यु दर में वृद्धि होती जा रही है। क्योंकि कानून अपनी मर्जी से गर्भपात करने की अनुमति तो देता है नहीं, महिलाओं को असुरक्षित गर्भ, असुरक्षित परिस्थितियों में अवैध गर्भपात करने के लिए प्रेरित करता है, जिसके परिणाम परिणाम स्वरूप क्या होता है? मातृ मृत्यु दर में वृद्धि होने लग जाती है। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, भारत में अगर आप देखते हैं तो गर्भपात भारत के कानूनी ढांचे में काफी हद तक प्रगतिशील माना है। हमने टाइम रहते चीज़ों में चेंज किया है। हम एक तरीके से ग्रोथ माइंडसेट हम कह सकते हैं कि हमने बहुत सुधार किए हैं। अगर हम कंपैरिजन करें, देखिए खासकर संयुक्त राज्य अमेरिका सहित कई देशों की तुलना में, जहां ऐतिहासिक रूप से और वर्तमान समय भी गर्भपात पर गंभीर प्रतिबंध है।
इसके अलावा सार्वजनिक नीति निर्माण में गंभीरता के साथ पुनर्विचार करने के साथ ही सभी हितधारकों को महिलाओं और उनके प्रजनन अधिकारों पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। अगर आने वाले टाइम में कोई पॉलिसी बनती है तो उन पॉलिसी में ध्यान रखना होगा कि जो महिलाएं उनके ऊपर इन पॉलिसीज का क्या-क्या असर पड़ने वाला है, तो उनके प्रजनन अधिकारों को ध्यान में रखना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो ये मुझे कैसे समझाएंगे, बेशक वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.